असलाम अलाइकुम आने मिस रोशनी रॉफ और वेलकम तो मैं चैनल आज की इस वीडियो में हम वर्ट्प्रेस की हैंटस्वन एक्सरसाइस नंबर थी का सुलेशन शेयर करने जा रहे हैं कोई प्रॉब्लम हो कोई कंफूजन हो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा आपको लर्णिंग आउटकम्स बताएं और उसके बाद प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या करेंगे प्रॉब्लम स्टेटमेंट को यहां से कॉपी करते हैं वर्ट के एक डॉक्यमेट के अंदर जाके इसको पेस्ट कर देंगे बेसिकली आज हमें करना क्या है एक थीम इंस्ट आनी होना मैं बहुत स्टेप बाइ स्टेप लेकर आपको चलूंगी और आपको क्लियर करूंगी कि बेसिकली वह यहां पर बोल किया रहे हैं सो बिल्कुल भी परेशान मत हो सिंपली इतना अब अब जैसे मैं करवा रही हूं वैसे करते जाएं इसको यहां से सिंपल जैसे क्रES्ट करेंगे कॉट्रोल एप्रेस करेंगे और अपने वर्ड के डॉक्यमेंट में जाके कैरेंगे कॉट्रोल भी प्रेस कर देंगे यहां पर आखे जब आप क्नोई करो अपके उपर यह जो आपने उपने खुछ से लिखा उगा है इसका फॉंट कुछ और होगा नीचे statement जो है वो काफी लंबी है, you are instructed to install ocean wordpress theme from wordpress directory, basically हमेशा वो आपको task 1, task 2, task 3 करके देते हैं, इस वज़ा से शायद आपको इस चीज़ की आदत ना हो, बट क्यूंकि अब आपको idea है कि basically हमें solution किस तरह से create करना होते हैं, so इस वज़ा से इसको हम divide करेंगे, मतलब कि first step जो है वो आपको ocean wordpress theme जो है उसको install करना है, so simply हम क्या करेंगे, इतने part को अलहदा कर लेंगे, और उपर से इतनी जगा छोड़ देंगे, second हमारा step होगा, in the next step install required plugins, ठीक है, आपको plugins इंस्टॉल करने है, so simply हम क्या करते हैं, okay इतने part को, मतलब कि plugins वाले part को अलहदा कर लेते हैं, उसके बाद next हमें क्या करना है, choose the demo of your own choice, import the demo content of the theme, and install necessary plugins for the demo, अब आपको क्या करना है, इतना part आपका, जो theme तक का part है, वो एक है, और उसके बाद install यह वाली जो इनसी चीज़ है, यह दूसरा हिस्स है, so इसको भी हम नीचे कर देते हैं, clear हो गया, इससे यह फाइदा हो जाएगा कि जब हम काम कर रहे होंगे, तो उससे पहले ही हमारा पुरा document त्यार होगा, और आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, कि बार बार आपको लिखना पाड़ा है, बार बार आपको ready करना पाड़ा है, simply हम अपना document ready कर चुकी है, एक से दो मिनट जादा जादा लगेगा, और अब अब फिर हम अपना काम स्टार्ट करेंगे, सबसे पहला काम जो आपको यहां पर करना है कि वो यह आपको एक theme इंस्टॉल करना है, तीम का नाम है Ocean WordPress theme, simply आप इसको यहां से copy भी कर सकते हो, बट इसकी जुरुत नहीं है, अपने dashboard पर जाएं, आपको सबसे पहले जो चीज न आपको यहां साफसुतरा नजर आ रहा है, अगर बात की जाए कि यह जो हम free hosting यूज कर रहे हैं, इसको यूज करते हुए कि क्या हम WordPress सीख सकते हैं, basically free hosting इस चीज का नाम है कि आप 15-20 मिनट के लिए भी अगर कोई काम कर रहे हो ना, तो उसके बाद आपका server जो है, वो डिना करना है, कोई पैसे नहीं लगेंगे, no hosting, no domain name, आपको कोई भी पैसे लगाने की जुरहत नहीं है, बहुत easily आप उस website को create भी कर लोगे, and secondly आप उसके पर 5, 6, 7, 8, 9, जितने मर्जी घंटे चाहो, practice करो, customize करो, install करो, कुछ भी करो, वो website डाउन नहीं होगी, so अगर आपको वो solution चाहिए, just let me know in the comment section, because फिर मैं आपके साथ वो solution शेयर कर दूँगी, और फिर आप बहुत अच्छे से practice भी कर सकते हो, अगर आपके पास कोई अच्छा solution already मुझूद है, comment section में तब भी बताईएगा, ताकि बाकि students की help हो सके, so first of all हमें क्या करना है, यहां से add new के उपर click कर देना है, जब आप add new के उपर click करोगे, तो दुबारा से आपके पास बहुत बड़ा सा एक add आएगा, और उसके बाद page उन सा वो load होना start होगा, जो काफी irritating है, इसको close कर देते हैं, यहां से मैं search करूँगी ocean WP, और आप देख सकते हैं, जैसी मैंने ocean लिखके WP लिखा, तो मेरे पास सबसे पहली, बलकि सिर्फोशन भी आप लिखोगे ना, तो आपके पास सबसे पहली theme यही आएगी, इसको हम यहां से कर लेते हैं, install, ठीक है, install करने पर ज़्यादा एक दो मिनट लगेगा, तो आपने इतना ज़्यादा इस चीज़ के उपर पर परेशान नहीं हो अब आप देख सकते हो, आपके पास यह install हो चुकी है, आपको काम क्या करना है, उनने फर्स चीज़ थी, install ओशन वर्डप्रेस theme, तो हमने इंस्टॉल कर ली, इतने पार्ट का हम करेंगे, एक screenshot ले लेंगे, अगर आप लैप्टोप के पर काम कर रहे हो, तो आप नीचे से function कि मतला कि इसके पर FN लिखा होता है, और उपर से print screen की के, बटन को जैसे ही प्रेस करोगे, screenshot आपके पास आजेगा, वर्ड के दोकिमेंट के इंदर जाके, आपने just control V प्रेस करना है, और आपके पास पूरे का पुरा document जोंस है, पूरे की पुरी जो screen है, उसका screenshot आजेगा, next step है install required plugins, first of all तो मैं आपको ये बता दूँ कि हमें इस theme को activate करना है, जैसे ही आप इसको activate कर लोगे, तो फिर उसके बाद plugins का step आएगा, because जब आप activate करोगे, तो automatically आवो आपको एक message भेजेगे, कि इस theme को use करने के लिए जो recommended plugins हैं, वो कौन-कौन से हैं, वो है Elementor और Ocean Extra, simply यह पर क्लिक कर दीजिए, begin installing plugins, जब आप क्लिक करोगे, तो आपके पास कुछ इस तरह से आजेगा, interface आपने, चाहो तो इन दोनों को one by one क्लिक कर दो, या गर simply आपके पास बहुत जादा का भी plugin हो, तो आपने उपर यहां पर क्लिक करना है, सब कुछ select हो जएगा, यहां से मैं थोड़ा सा वेट करना है, अब यह देखें, उनना ने बोला है, अब यह देखें, यहां पर उनने दिखा दिया एक error free, जो उनसी आपके hosting है, उसको यूज करने का एक और बहुत बड़ा issue यह है, कि बिला वज़ा के errors जो है, वो बहुत ज़्यादा आते हैं, मतलब कि अ सिंपली मैं admin आगे लिखता हूँगी, इससे यह होगा कि मैं directly जो उनसा है, अपने dashboard के तरफ redirect हो जाऊँगी, so अब मैं redirect हो चुकी हूँ, आप देख सकते हूँ, अब यहां पर कोई error नि दिखा रहे हैं, so यह जूसी आप free की, जो use करते हैं, हम hosting, उसकी वज़ा से यह issues आत यहां पर elementor भी already activate हो चुका, ocean extra भी activate हो चुका है, यहां पर कोई issue, कोई problem नहीं है, अब simply हमें क्या करना है, इतने part का हम ऐसा करते हैं, screenshot ले ले लेते हैं, क्योंकि उन्होंने बोला था कि आपको required plugins वो इंस्टॉल करने हैं, हम इंस्टॉल कर चुकी हैं, और यहां पर हम आपको theme panel नज़र आ रहा है, उसके नीचे आपको देखें तो यह install demos नज़र आ रहा है, आपने simply install demos के ओपर click करना है, जैसे ही आप click करोगे, आपके सामने different demos आ जाजेंगे, so अब यहां आपके पास different demos आ चुके हैं, add बहुत बड़ा सा, इसको close करते हैं, आपकी अपनी मर् सकते हैं, plugin उसका demo import कर सकते हैं, कोई issue नहीं है, मैं simply just first वाला ले रही हूँ, ठीक है, मेरी नज़र में मुझे यह पसंद है, that's why मैं यह ले रही हूँ, इसको मैं यहां से click कर देती हूँ, अगर आप चाहो live preview भी देख सकते हो, live preview देखने का क्या तरीक है, कि आपको वहां live preview के उपर click करना है, आपका कुछ इस तरह से content होगा, आपकी website का, ठीक है, simply आप इसका screenshot ले लो, because उन्होंने बोला होगा है, choose the demo, ठीक है, so हमने demo जो choose किया, वो यह है, of your own choice, ठीक है, and import the, इसको आपने फिलहाल जोन से है, इसके लिए हम यहां पर import the demo content, इसको हम लहदा कर देते हैं, choose the demo of your choice को लहदा कर देते हैं, इसको नीचे ले आएंगे, ठीक है, यहां से हम आई को capital करेंगे, उपर चलते हैं, और यहां पर जाके, वो demo जो है, यहां पर paste कर देते हैं, because हमें जो demo चूस किया है, वो यह वाला है, अब इसके बाद next, जो काम हमें करना है, वो इसके required plugins को install कर लेना है, basically हमें जो required plugin है, सिर्फ एक कम है, हमारे पास, मैं इसको यहां से install कर लेती हूँ, ocean social sharing, ठीक है, और नीचे वाला जो हमारे पास elementar already मुझूद है, wordpress forms भी मुझूद है, ocean extra भी मुझूद है, ocean sticky header, जितने दिर वो activate हो रहा है, आपको clear कर देते हूँ, एक ऐसा plugin है, जिसको use करते हूँ, आप एक ऐसा header क्रिएट कर सकते हो, जो आपकी website के साथ चिपक जाएगा, मतलब कि अगर आप नीचे नीचे स्क्रॉल करोगे, header भी आपके साथ नीचे नीचे आएगा, यह एक extra addon है, add करना चाहते हो, कर लो, कोई issue नहीं है, नहीं करना च कर दिया कि हमने अपने plugin इंस्टॉल कर ली है, control V प्रेस करेंगे, इससे यह होगा कि हमारा सारा काम यहां पर आजाएगा, एक बहुत important चीज है, जो मैं starting में आपको बताना भूल गई हूँ, वह मैं आपको end पे दुबारा से बता दूँगी, आपने video end तक जरूर देखनी ह कि यहां पर उन्हें किया हुआ कि आपको किस तरह से solution create करना है, यह हमारी अपनी मर्जी है कि हम इस तरह से solution create कर रहे हैं, तो मैं आपको दो तरीके बताऊंगी, ठीक है, अब यह तमाम तर चीज़ें हम import करना चाहते हैं, यह हम लिखेंगे install this demo, जब आप इसके उपर click तब तक मैं आपको दूसरा काम जो मैं अभी आपको बताया था, लास्ट पर बताऊंगी, वह मैं अभी आपको clear कर देती हूँ, first of all, तो मैं इसको क्या करती हूँ, set कर लेती हूँ, और एक और काम जो मैं आपको यहां पर बताना चारी थी, वह यह है, कि basically उन्होंने नहीं पर बताया नहीं है कि हमें किस तरह से solution को create करना है, so आपको यहां पर सिर्फ एक काम करना है, simple सा, और वो यह है कि आपको यहां पर ना URL दे देना है, अपनी website का, इससे यह होगा कि एक तो अगर वो, यहनि कि for example आपकी website visit करना चाहेंगे, तो आपकी website भी visit कर लेंगे, आप आपने screenshots भी provide कर दी होंगे, इसका फायदा यह हो जाएगा कि आएक तो आपकी website URL अवेलेबल है, एक आपकी website URL अवेलेबल है, दोनों में से जिस भी चीज की requirement होगी, वो clear हो जाएगा, so आपने यहां पर URL याद से डालना है, so हम देखते हैं, यह देखें हमारा सारा काम complete हो सेम टू सेम इस website जैसी होगी, यह website जो मैंने आपको पहले demo के तोर पर दिखाई थी, हमारी website भी सेम टू सेम ऐसी ही create हो चुकी होगी, जबकि हमने कुछ भी ने किया, इसे को बोलते है demo, यहां से इतनी screen का screenshot लेंग, यहां पर जाएं, और simply यह देखें, import the demo content of the theme, अब हम क् इंपोर्ट कर चुकी है, control V करेंगे, demo imported, ठीक है, यह काम भी हो गया, हमारा अपनी website देख लेते हैं, बहुत slow है, और मेरा ख्याल है कि यह जो उसी website है, इसने पकाम करना छोड़ दिया है, बिकर यह down बहुत ज्यादा हो चुकी है, हम इसको दुबारा से जब on करने की कोशि को यहाँ पर लोट किया है, तो यहाँ पर यह वाला हमारे पास फॉर्म आ चुक है, welcome to the famous 5-minute WordPress installation, इसका मतब यह है कि हमारा server दाउन हो चुक है, और हमें तकरीबन 1-5 घंटा या पर आदा घंटा कम असकम वेट करना होगा, कि हमारी website जब दुबारा से हम ओन कर सकें, simple सी बा करना है, simply अपनी website का URL जो उन सा है, URL यहाँ .com तक होता है, ठीक है, आपकी website का जो भी नाम है, आपने वो .com तक वहाँ पर डालना है, अगर आप यहाँ शुरू से HTTPS बे डालना चाहते हो, तो यहाँ से लेकर आप इस तरह से control C करोगे, और simply जाके यहाँ पर control V कर दोगे, कोई problem हो, कोई confusion हो, comment section में जरूर पूछिएगा, यह जो error है, यह जो issue है, इससे पीछा किस तरह से छुड़वाया जाता है, अगर आप चाहते हैं, मैं आपके साथ इस चीज़ करूँ, comment section में जरूर बताइएगा, वीडियो पसंद आई हो, तो like जरू कीजेगा, और channel को subscribe ज कर दोawan, जरू झाहते हैं, मैं जरूर बताइएगा एड़ाया जाया जाता है, कोईब सके साथ थेजुँ कर दो पार सबरादे कर जरूर दो सके मैं जर रएके जर पण्रow मैं से पार इस जरूर सो से जरू अजरू एकर अइसे त провाया कहते हैं, प्के उरूरे ख़र abolभ veoidd